हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे Exercise 8.3 Question number second. क्या कह रहा है देखो यहाँ पर, कंप्लीट द टेबल, वही पहले वाले केसेस की तरह है। फर्स्ट एक्सप्रेशन आपके पास ए है, उसको आपको मल्टीप्लाई करना है सेकंड एक्सप्रेशन के साथ, यानी प्रोडक्ट, यानी b plus c plus d। तो कैसे करेंगे देखो, पहले a को करेंगे b से ए बी, फिर a को करेंगे c से तो ए सी। आप ये ए सी की जगह सी ए भी लिख सकते हो, प्लस फिर a को करेंगे d से तो ए डी, यानी यहाँ क्या आएगा आपके पास A B plus A C plus A D. ठीक है, आप लिख लेना यहाँ पर, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। सेकंड में देखो क्या है, x plus y minus five का मल्टीप्लाई करना है फाइव एक्स वाई से। बिल्कुल सिंपल है, इस वैल्यू को आप ऐसे भी लिख सकते हो, आगे लिख सकते हो इस सिंगल वैल्यू को और पीछे लिख सकते हो इस बड़ी वाली वैल्यू को, है ना। फाइव एक्स वाई को पहले एक्स से करो तो फाइव वन ज़ा फाइव। अब आ जाओ वेरिएबल पे, एक्स की पावर वन, एक्स की पावर वन, एक्स की पावर टू हो गई और y as it is, plus अब आ जाओ इससे इसको five as it is, x as it is, y की पावर टू। भाई यहाँ पर तो x नहीं है ना, केवल y है। अब आ जाओ इस लास्ट वाले पर, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और x y as it is. बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, थर्ड केस देखो, p को मल्टीप्लाई करना है सिक्स पी स्क्वायर से, माइनस सेवन पी से, प्लस फाइव से। करो, पहले p से इसको करेंगे तो कांस्टेंट तो कांस्टेंट अपनी जगह, p की पावर वन और टू, p की पावर थ्री हो गई, माइनस सेवन पी की पावर टू प्लस फाइव पी। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, थर्ड केस तक आ गया समझ में। अब आ जाओ फोर्थ केस पर, नेक्स्ट पर, four P square Q square का मल्टीप्लाई करना है P square minus Q square. पहले इस वैल्यू को इससे करो तो constant as it is, P की पावर टू, पी की पावर टू, पी की पावर फोर हो गई और Q square as it is. अब इसको नेक्स्ट वाले से करो, ये माइनस का साइन, ये फोर, पी की पावर टू और क्यू की पावर टू और टू, टोटल मिला के कितनी हो गई, फोर हो गई क्यू की पावर फोर। ठीक है, फिर देखो ए बी सी का मल्टीप्लाई करना है आपको A plus B plus C से। आ जाओ, पहले ए बी सी को ए से करेंगे तो भाई ए की पावर वन, ए की पावर वन टू हो गई और B C as it is, plus अब इसको करेंगे बी से, तो देखो बी की पावर वन, बी की पावर वन, तो बी की पावर तो टू हो गई और ए और सी एज इट इज। अब सी से करो तो देख रहे हो आप यहाँ पर इस बार ए और बी एज इट इज है और सी की पावर वन, सी की पावर वन, तो सी की पावर टू हो जाएगी। बताओ समझ में आया क्या? क्लियर है यहाँ पे? So this is complete table, आप इसको फिल कर लेना इस तरीके से। Question number two for exercise 8.3 completed.